कि हलो फ्रैंस मैं रं चना कुवीत रं ना में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं लेके आई हूं केले की बहुत ही सबजी रेसपी बहुत केले की सबजी नहीं खाते हैं तो अगर यह सिस तरीके से आप बनाऊ-णe डिया जो नहीं खाते अब केले में मैंने थोड़ा सा नमक एड़ किया है मिर्ची पाउडर हल्डी आदी चमच मैंने हल्डी एड़ किया है इसमें गरम मसाला चाट मसाला और लहसुन भी इसमें मैं वह करके डालूँगी पीसके डालूँगी और इसमें सब को मिक्स कर लोगी अच्छे से आदी चमच मैंने इसमें लहसुन एड़ किया है और अच्छे से इसको मिला लोगी कड़ाई में मैंने ऑइल गरम कर लिया और एक एक करके मैं इसमें सारे स्लैस डाल दूँगी और इसको फ्राई कर लोगी अच्छे से गोल्डन फ्राई हो जाएगा सब कुछ पढ़ा है इसमें नमक बगरा सब कुछ डाल दिया है अब इसको मैं फ्राई करके थोड़ा थोड़ा करके ही डालूँगी ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए और इस तरह से अगर आप केले की सबजी बनाओगे न तो सच में सबको पसंद आएगा जो लोग नहीं तो हमाने प्राई कि अच्छी लगी और मैं यह सोचने लगी कि मैं आज तक केले की सबजी क्यों नहीं खाती थी और केले की सबजी भी इतनी अच्छी बन सकती है इसको मैंने अच्छी से पका लिया ह है और लट़ लटके तो एक बार आप लोग मेरे पताए हुए तरीके से अगर आप ये सबजी बनाओगे ना तो सच में बहुत ही अच्छा लगने माला है और इसके लिए आपनों वीडियो को पूरा देखोगे तो ही पता चलेगा कि मैंने इसमें कौन-कौन सी चीजे एड की है किस तरह से बनाई है इस सारी चीजे आपको देखने के बाद ही पता चलेगा एक कड़ाई में मैंने ऑईल गरम कर लिया है उसमें मैंने जो भी पश फोरन होता है ना सबकुछ डाल दिया है अलग से मैंने इस पर थोड़ा सा सौफ डाला है सौफ डालने से इसमें खुजबू बहुत ही अच् इसको मैं फ्राई कर लूँगी अच्छे सी ब्राउन कलर का हुज है फेस में मैं टमाटर जो भी मसाले आड़ करने हैं वो सबकुछ आड़ कर दूँगी और प्याज में भूनते समय थोड़ा सा नमक डाल देने से उसे प्याज अच्छे से भून जाता है मैंने टमाटर एट कर दिया है एक टमाटर कटकर के डाला है मैंने इसमें नमक डाल दिया है मिर्ची पाउडर आपको तीखा जितना चाहिए उसे साथ से आप डाल दो हल्दी पाउडर चाट मसाला गरम मसाला यह सब कुछ मैंने इसमें डाला है इसको अच्छी से पका लूँगी सबको मिक्स कर लूँगी जो लेसन पीस के रखा था ना उसको भी मैं इसमें एड़ कर लीगी इन सबको मिक्स करके अच्छी से पका कि फिर मैंने इसमें जो केला पका या था वह इसमें एड़ कर दोगी तो इसने के लिए मैंने इससे ठक दिया है केले को इसमें मैंने थोड़ा सा पानी का चाटा भी मारा था था चाहिए की यह सॉफट हो जाए कि देखिए एतने अच्छे से पग भी गया है अब मैं इसको मिसाले वाली कड़ाई में आड़कर दूंगी हम थोड़ा सा पानी का छाटा मारा है मैंने इसमें कि अच्छे से सॉफ्ट हो जा बहुत ही अच्छे सी मिक्स हो गया है कि मैंने आधि चमज कोड़ीनी डाला है ताकि इस। चीनी डालह से मिने ही आऔर किया ऐंक। इसमें आदी चमत चीनी एड़ किया है ताकि खटा मीठा फ्लीवर आया और यह सब्ची बहुत ही अच्छी बन गई है और मैं इसको पाउल में निकाल लूँगी और आप तो एक बार जरूर बनाना इसको और देखना बना के कैसा बनता है मैंने तो बनाया मुझे बहुत ही अ सब्सक्राइब करें थेंक यू